नमस्कार, आप देख रहे हैं एबीपी न्यूज में आपके साथ शोभना यादव। अलविदा जनरल, इतना बड़ा हादसा, इसको हादसा कहा जाए या फिर साजिश। सीडीएस जनरल bipin rawat के हेलिकॉप्टर क्रैश की जांच शुरू हो चुकी है। हेलीकॉप्टर का ब्लैक बॉक्स मिल चुका है, सच सामने आना तय है। साथ ही Wellington आर्मी हॉस्पिटल में हेलीकॉप्टर हादसे में मारे गए लोगों को राजकीय सम्मान दिया गया। तो ये तीन तस्वीरें बहुत अहम हो जाती हैं। आज सुबह संसद में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने इस हादसे को लेकर पूरी जानकारी दी। ये बताया कि ट्राई सर्विस इंक्वायरी ऑर्डर कर दी गई है एयर मार्शल मानवेंद्र सिंह की अगुवाई में, और ब्लैक बॉक्स इसका बरामद हो चुका है इस पूरे हादसे का, और Wellington में श्रद्धांजलि भी दी गई। सीडीएस जनरल bipin rawat और उनके साथ हेलीकॉप्टर पर सवार जवानों की मौत से पूरे देश में गम है। आज शाम तक मारे गए सभी लोगों के पार्थिव शरीर को दिल्ली लाया जाएगा। इस बीच हम आपको हादसे में मारे गए जवानों के घर की ये तस्वीरें दिखा रहे हैं, जहां माहौल गमगीन है। पार्थिव शरीर का इंतजार परिजनों के द्वारा किया जा रहा है नम आंखों से। तो शहादत को नमन किया गया आज Wellington में। पौड़ी गढ़वाल उत्तराखंड में शहीद का परिवार मातम में डूबा पूरा गांव। शहीद नायक गुरसेवक को नमन किया जा रहा है। शहीद जितेंद्र वर्मा के घर की तस्वीरें भी हम आपको दिखा रहे हैं। चित्तूर आंध्र प्रदेश की तस्वीरें, लांस नायक साई तेजा शहीद हुए हैं इस हादसे में, और विंग कमांडर शहीद पृथ्वी सिंह का परिवार भी हम आपको दिखा रहे हैं। नम आंखों से जो परिवार है वो अपने अपनों का जो पार्थिव शरीर है उसका इंतजार कर रहा है। Wellington से एम्बुलेंस के जरिए इन पार्थिव शरीर को एयरबेस पहुंचाया जा रहा है और उसके बाद इनको बाय एयर दिल्ली लाया जाएगा और फिर जिसका भी जहां गांव है वहां पहुंचाया जाएगा। तो सवाल ढेर सारे खड़े हो गए हैं और सवाल ये कि ये जो पूरा एक्सीडेंट हुआ ये हादसा था या फिर साजिश थी। मेरी सहयोगी रोमाना इसार खान ग्राफिक्स के साथ तैयार हैं आपको ये समझाने के लिए कि आखिर इतने बड़े हादसे की क्या वजह हो सकती है और क्या ब्लैक बॉक्स में निकल सकता है। रोमाना,
देखिए, देश का सबसे ताकत सैन्य अधिकारी, देश का सबसे मजबूत सैन्य हेलीकॉप्टर और ये दुर्घटना जिसने पूरे देश को झकझोर के रख दिया है। इसीलिए सवाल बड़े हैं, किस तरीके से ये दुर्घटना हुई होगी ये जरा ग्राफिकली पहले आप समझ लीजिए। ये Mi seventeen V five helicopter Nilgiri की पहाड़ियों पर उड़ता हुआ Coonoor में देखिए कैसे क्रैश हो गया और उसके बाद ये धू-धू उठती आग की लपटें और किस तरीके का मौसम था। ये वीडियो जो आज सामने आया है ये दुर्घटना वाले वक्त का बताया जा रहा है। हालांकि आपका चैनल एबीपी न्यूज इसकी पुष्टि नहीं करता है। और दुर्घटना के वक्त की ये नई तस्वीरें जो Wellington से सामने आ रही हैं, जरा पहले वो दिखा देते हैं आपको। ये Wellington से सीधी तस्वीरें आप देख रहे हैं। ये पार्थिव शरीर जो Wellington बेस अस्पताल से लेकर बाहर जाए जा रहे हैं, एयरबेस पर ले जाया जाएगा, वहां से एयरलिफ्ट करके पार्थिव शरीर जो दिल्ली लाए जाएंगे। सीधे आपको लिए चलते हैं, हमारे सहयोगी प्रणय उपाध्याय इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं दुर्घटना स्थल से। प्रणय।
जी रोमाना, यही वो जगह है, ये नीलगिरी की पहाड़ियां जो अपनी खूबसूरती के लिए जानी जाती हैं, लेकिन अब इनके साथ एक बहुत दर्दनाक हादसे क्या का की जो कहानी है वो भी जुड़ गई है, क्योंकि Coonoor की इसी इलाके के अंदर वो हादसा हुआ था। Mi seventeen V five helicopter के टुकड़े मैं चाहूंगा कि अपने कैमरा सहयोगी से एक बार फिर वो दिखाएं जूम करके, और ये दिखाएं कि किस तरीके से अब भी जो इन्वेस्टिगेशन है, किस तरीके से एक छोटे छोटे एविडेंस को भी जमा किया जा रहा है। इस पूरे इलाके में किस तरीके से अब भी पेड़ों की जले हुई शा, शाखें और पत्तियां ये बताती हैं कि कितनी ऊंची वो आग की लपटें रही होंगी जब ये हेलीकॉप्टर यहां गिरा होगा अब से चौबीस घंटे पहले। इस समय यहां पर क्या नजारा रहा होगा चौबीस घंटे पहले, जब यहां पर हेलीकॉप्टर न केवल गिरा बल्कि उसकी आग के अंदर जो जनरल bipin rawat, उनकी पत्नी मधुलिका रावत समेत जो चौदह लोग इसमें सवार थे उसमें से तेरह लोगों की जान चली गई। इसके अलावा जो बॉडीज थी वो बेहद चार्ड स्थिति में, यानी बेहद जली हुई स्थिति में यहां से निकाली गई। और आप को रोमाना मैं बताना चाहूंगा कि ये देखिए, आप इसकी टोपोग्राफी समझिए, ये हादसा आखिर क्यों हुआ, कैसे हुआ, ये कोर्ट ऑफ इंक्वायरी का का हिस्सा है। लेकिन इस हादसे में आखिरी समय तक भी जो पायलट ने कोशिश की होगी वो कितनी मुश्किल कोशिश रही होगी और कितनी मुश्किल चुनौती थी, इसे आप समझने की कोशिश करिए। दोनों तरफ ऊंची पहाड़ियां हैं, यहां पर कोई भी ऐसी सपाट जगह नहीं है जहां पे अगर क्रैश लैंडिंग भी करना चाहे पायलट तो वो कर सके, ऐसी कोई जगह नहीं है। ये सीढ़ीदार चाय के बागान हैं जिनके बीच में हम इस समय खड़े हुए हैं। ये बागान सीढ़ीदार नीचे तक जाते हैं और ये विजुअल रेफरेंस में अगर आप देखें तो सामने की तरफ से जो घाटी आपको दिख रही है वहां से सुलू, उसके पीछे की तरफ सुलूर है जो भारतीय वायुसेना का, का बेस है, तो और वहां से ये हेलीकॉप्टर आ रहा था और इसे इसी घाटी के रास्ते होते हुए आगे की तरफ Wellington के लिए जाना था।
जी।
Wellington जहां डिफेंस सर्विसेज स्टाफ कॉलेज है, और इसी घाटी के, के रास्ते वो हेलीकॉप्टर जा रहा था। लेकिन जो चश्मदीद कह रहे हैं, चश्मदीदों का कहना है कि हेलीकॉप्टर में काफी ऊंचाई से ही आग की लपटें नजर आने लगी थी। यह हेलीकॉप्टर जब यहां गिरा तो उसके बाद यहां न केवल इस हेलीकॉप्टर में आग लगी बल्कि बहुत बड़ी चुनौती यह भी थी रोमाना कि किस तरीके से उस आग को बुझाया जाए, क्योंकि यहां पर पहुंचने के रास्ते उस तरह से नहीं है। फायर टेंडर्स जो कि आमतौर पर एयरपोर्ट्स पे या एयर बेसिस पे तैनात होते हैं, जो कि बड़े फायर टेंडर्स होते हैं बड़ी आग को काबू पाने के लिए, वो यहां नहीं पहुंच सकते थे।
जी।
सीढ़ी इन पर ये जो टायर्स के निशान हैं ये बताते हैं इस, इस इन, इन सीढ़ीदार खेतों में भी कि किस तरीके से फायर टेंडर्स को यहां तक लाके और यहां से तेज धार से पानी उस आग को बुझाने की कोशिश की गई। तो इस मशक्कत ने कितना कीमती समय जाया किया ये समझना बहुत महत्वपूर्ण है।
बिल्कुल।
साथ ही जो एविडेंसेस कलेक्ट कलेक्ट हो रहे हैं, क्योंकि ये बहुत हाई प्रोफाइल, बहुत सेंसिटिव इंक्वायरी है जिसमें हर छोटा टुकड़ा भी बहुत महत्वपूर्ण है।
मैं इसी पर आना चाहूंगी प्रणय, प्रणय इसी पर मैं आना चाहूंगी। मेरा सवाल आपसे इसी से जुड़ा हुआ है कि देखिए ब्लैक बॉक्स जो है वो बरामद हो चुका है, ब्लैक बॉक्स वो बॉक्स जिसमें बिल्कुल अंतिम क्षण तक की बातचीत रिकॉर्ड हुई होगी, जो पायलट ने एटीसी से की होगी या आपस में जो लोग वहां बैठे हुए थे।
जी
तो अब ऐसा ये माना जाए कि जब तक ये ब्लैक बॉक्स से पूरी जांच पूरी नहीं होगी तब तक हमें ये पता नहीं लग पाएगा कि आखिर क्या वजह रही, और कई खुलासे, कई राज इस ब्लैक बॉक्स को सुनने के बाद सामने आ सकते हैं।
बिल्कुल शोभना, कोर्ट ऑफ इंक्वायरी के अंदर हर माइन्यूट डिटेल को रिकॉर्ड किया जाता है, हर पॉसिबिलिटी, जितनी भी पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं, चाहे वो सेबोटाज का एंगल हो, चाहे टेक्निकल एरर हो, चाहे ह्यूमन एरर हो, इन तमाम पहलुओं की जांच कोर्ट ऑफ इंक्वायरी में की जाती है। और इसके अलावा जो भारतीय वायुसेना है वो उसका अपना एक एयर क्रैश का डेटाबेस है, उनसी के साथ भी कोलैबोरेट किया जाता है कि आखिर जो घटना हो रही है, क्योंकि फ्लाइट डेटा रिकॉर्डर के अंदर जो रिकॉर्डिंग है वो प्लस जो क्रैश साइट से मिले हुए एविडेंसेस हैं, आखिर हेलीकॉप्टर या जो भी एयर प्लेटफॉर्म है वो किस तरह से टूटा, कौन से पार्ट से टूटा, इन तमाम चीजों से ये चीजें कोलैबोरेट की जाती हैं, इन्हें कोलेट किया जाता है, जमा किया जाता है। जो फिजिकल एविडेंसेस है वो, इलेक्ट्रॉनिक एविडेंसेस हैं वो, इसके अलावा जो विजुअल एविडेंसेस हैं, जो आसपास की साइट से लोगों ने देखा होगा उनके बयान, ये तमाम चीजें कोलैबोरेट करती हैं कि आखिर उस समय की स्थिति क्या रही होगी, क्या वाकई में उस समय बहुत ज्यादा धुंध थी इस इलाके में, तो अगर स्थानीय लोग बता रहे हैं और जो फ्लाइट डेटा रिकॉर्डर है उसकी रिकॉर्डिंग में भी आ रहा है, तो इन तमाम चीजों के आधार पर एक तस्वीर बनाने की कोशिश होगी इस डिटेल्ड कोर्ट ऑफ इंक्वायरी में।
जी।
और मैं आपको बताऊं कि कोर्ट ऑफ इंक्वायरी की जो रिपोर्ट्स होती हैं या जो एयर क्रैश की रिपोर्ट्स होती हैं वो कई पन्नों की बड़ी मोटी रिपोर्ट होती हैं जिसके अंदर तमाम जो माइन्यूट डिटेल्स हैं वो रिकॉर्ड किए जाते हैं, क्योंकि ये केवल एक घटना का सवाल नहीं है, आगे इस तरीके की घटनाएं ना हो उसके लिए क्या सावधानियां रखी जानी चाहिए, ये तमाम चीजें भी कोर्स करेक्शन जो एसओपीज होती हैं, जो, जो एयर प्लेटफॉर्म मेंटेनेंस होते हैं उस मेंटेनेंस कमांड के, के पास जाते हैं, और इसीलिए ट्रेनिंग और मेंटेनेंस कमांड जो है वो भी इसके अंदर इस चीज से इन्वॉल्व होती हैं।
बिल्कुल।
आपको पता है कि जो ट्राई सर्विस इन्वेस्टिगेशन है वो ऑर्डर किया गया है इस घटना के बाद, और रक्षा मंत्री ने संसद के, के फ्लोर पर इसका ऐलान किया है कि किस तरीके से इसका इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दिया गया है, और उम्मीद की जानी चाहिए कि देर से ही सही, इस, इस हादसे के बाद ही सही, इस, इस नुकसान के बाद ही सही, लेकिन सच
जी। जी।
बिल्कुल।
सामने आए। जी।
बिल्कुल प्रणय, और एक बार फिर से रोमाना का रुख कर लेते हैं।
बिल्कुल।
रोमाना हमें ग्राफिकली समझाएंगी कि ये हादसा हुआ कैसे, क्या धुंध जिम्मेदार या फिर कोई साजिश। रोमाना।
महत्वपूर्ण बात देखिए, अभी जो प्रणय उपाध्याय कर रहे थे कि साहब बहुत ही बारीकी से, गहराई से ये जांच होगी और इसी वजह से जो विस्तृत रिपोर्ट आएगी वो बहुत विस्तृत रिपोर्ट होगी, डिटेल्ड रिपोर्ट होगी। और इस बीच मैं आपको ये भी बता दूं कि ग्राउंड जीरो पर हमारे सहयोगी प्रणय उपाध्याय जो लगातार बने हुए हैं, लेकिन एक जिम्मेदार चैनल होने के नाते एबीपी न्यूज वो लाइन क्रॉस नहीं कर रहा है जहां से कॉर्डन ऑफ इस पूरे एरिया को किया गया है जांच एजेंसियों की तरफ से, इसीलिए कुछ फासले से हम वो तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। और साथ ही आपको ये बताने के लिए कि किस तरीके से यह हादसा हुआ होगा, ये ग्राफिकली भी हम आपको दिखा रहे हैं और वो वीडियो भी जो दावा किया जा रहा है कि इस हादसे का ये वीडियो है। इस बीच आपको सीधे लिए चलते हैं जनरल bipin rawat के घर के बाहर से मेरे सहयोगी अंकित गुप्ता इस वक्त मौजूद हैं। उनसे एक अपडेट ले लेते हैं कि इस वक्त जनरल साहब के घर के भीतर कौन-कौन मौजूद है और शाम तक पार्थिव शरीर दिल्ली पहुंचेंगे, उसके लिए क्या तैयारी। अंकित।
रोमाना, निश्चित तौर पर जहाँ पर मैं मौजूद हूँ ये वो जगह है जहाँ पर इस वक्त गमगीन माहौल है। कुछ देर पहले जो परिवार से मिलने के लिए कुछ लोग पहुँचे थे उनसे मैंने बात भी की है। जब उनसे बात की है, पहले आपको तस्वीरें दिखाता हूँ। देखिए, तस्वीरों में सुरक्षाकर्मी यहाँ तैनात हैं और सिर्फ उन्हीं लोगों को घर के अंदर जाने की अनुमति है जिनको परमिशन है या जो बेहद करीबी हैं। लेकिन जो लोग घर के अंदर से निकले हैं, अभी जब मैंने उनसे बात की है, उन्होंने कहा कि ये वो वक्त है जब हम और कोई चर्चा कर ही नहीं पा रहे, क्योंकि अभी आप और शोभना जिस मुद्दे पर या प्रणय अभी जिस मुद्दे पर चर्चा कर रहे थे कि हादसा या साजिश, तो जब हम मैंने उनसे यही सवाल पूछा कि क्या कुछ जानकारी मिली है, तो उनका ये कहना था कि उनकी बेटियाँ वहाँ पर मौजूद हैं और जब बेटियों, बेटियों को जो देख रहे हैं तो उनकी आँखों में आँसू है, उनके जहन में और कोई सवाल ही नहीं है। इस वक्त उनको यही पता है कि उनके माता-पिता का साया उनके सिर से हमेशा के लिए उठ गया है और इसी वजह से वो और कुछ किसी मुद्दे पर तो चर्चा कर ही नहीं रहे। उनकी आँखों में जो आँसू हैं कल शाम से थमने का नाम नहीं ले रहे। अब परिवार के कमोवेश जो जितने भी करीबी सदस्य हैं वो यहाँ पर पहुँच चुके हैं। देखिए, यहाँ पर कुछ और लोग भी पहुँचे हैं जो फॉर्मर जो है सेना से जुड़े रहे हैं, अलग-अलग विंगों से जुड़े रहे हैं, वो भी लोग यहाँ पर पहुँच रहे हैं और कोशिश अब यहाँ पर ये, जी जी रोमाना।
जी अंकित गुप्ता, अंकित गुप्ता, मैं ये जानना चाहती हूँ कि पार्थिव शरीर आज दिल्ली लाया जाएगा, लेकिन खबर ये मिल रही है कि कल अंतिम दर्शन के लिए, अंतिम श्रद्धांजलि के लिए दोपहर के वक्त उसको इस घर पर यहाँ पर लाया जाएगा और उसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी आएँगे श्रद्धांजलि देने। इसको लेकर आपके पास क्या जानकारी?
जी शोभना, यहाँ पर दो जानकारियाँ निकल के सामने आ रही हैं। अगर पार्थिव शरीर शाम को जो है 6 बजे से पहले आ जाता है तो मुमकिन है कि वो आज शाम को लाया जाए घर पे, लेकिन अगर वो उसके बाद में आता है तो फिर ये काफी हद तक मुमकिन है कि प्रधानमंत्री एयरपोर्ट पर ही, जहाँ पर जो है पार्थिव शरीर लाया जाएगा, मुमकिन है, अभी सिर्फ आधिकारिक तौर पर फिर मैं दोहरा रहा हूँ, कोई कंफर्मेशन नहीं है, लेकिन चर्चा इस बात की है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एयरपोर्ट पर भी जा सकते हैं और वहाँ पर पार्थिव शरीर के दर्शन कर सकते हैं और उसके बाद पार्थिव शरीर को जो आर्मी का अस्पताल है वहाँ रखा जाएगा रात में और सुबह यहाँ पर ला करके यहाँ पर अंतिम दर्शन के लिए इसी जगह पर उनके जो इस सरकारी आवास पर रखा जाएगा और 2 से 3 घंटे यहाँ पर पार्थिव शरीर रखने के बाद में उनका अंतिम संस्कार होगा दिल्ली कैंट एरिया में।
जी
तो फिलहाल ये इस तरीके की जानकारियाँ छन के सामने आ रही हैं जो परिवार के कुछ करीबी सूत्र हैं, जो अभी जो है या ये कहा जाए जो परिवार के करीबी लोग हैं, जो वो लोग बाहर निकल रहे हैं, जब मैंने उनसे यही सवाल पूछा तो उनका कहना था कि फिलहाल अभी उनके पास भी कोई आधिकारिक तौर पर जानकारी नहीं आ रही है, वो भी इंतजार कर रहे हैं कि कब जनरल साहब और उनकी पत्नी मधुलिका रावत का पार्थिव शरीर उनके सामने आया, उनके अंतिम दर्शन कर सके।
जी
जी।
बिल्कुल, तो ये तस्वीरें लगातार हम आपको दिखा रहे हैं उनके घर से।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।